हेलो बच्चों, कैसे हो तुम लोग? Hopefully you all are doing well. Last lecture में बेटा हम लोगों ने क्या किया था? We started with the dark reaction, है ना? आज उसके आगे का करेंगे बेटा। स्वागत है आप सबका इस अमेजिंग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म PW पे। मैं अस्थाना सर, आपका Botany टीचर बेटा। आज हम लोग बात करेंगे फोटो रेस्पिरेशन पे। Before I start today's lecture, let's have a recap on the last lecture. Last lecture में हम लोगों ने क्या क्या किया था बेटा? We talk about the dark reaction, जिसको हम कैल्विन साइकिल भी बोलते हैं बेटा। This is also called as Calvin cycle या फिर C3 cycle. C3 cycle क्यों बोलते हैं? क्योंकि पहला जो स्टेबल प्रोडक्ट है बेटा वो तीन कार्बन का है, इसलिए उसको C3 cycle बोलते हैं, है ना। और थोड़ा सा हम लोगों ने इंट्रोड्यूस किया था फोटो रेस्पिरेशन, ठीक है। ये क्या है बेटा? Respiration occurs in the presence of light. Normally जो नॉर्मल वाला रेस्पिरेशन होता है वो क्या होता है बेटा? डार्क रेस्पिरेशन बोलते हैं, है ना। और ये रेस्पिरेशन थोड़ा अलग है प्लांट में, क्योंकि ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर नहीं होता है। इसमें बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल इन्वॉल्व हैं, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी एक है। लेकिन ये फोटोसिंथेटिक एंजाइम से स्टार्ट होता है, इसलिए इसको फोटो रेस्पिरेशन करते हैं, क्योंकि लाइट के ही प्रेजेंस में होता है। So that different from the normal respiration. इसको मैंने इंट्रोड्यूस किया था। फिर डार्क रिएक्शन में हम लोगों ने क्या देखा बेटा, कि जो लाइट रिएक्शन से रिडक्शन पोटेंशियल मिल रहा था, दैट इज योर एटीपी और एनएडीपीएच, उसको कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करने में यूज करना है। एक ग्लूकोज बनाने के लिए बेटा सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होती है, और इसमें सपोर्ट होता है 18 एटीपी का और 12 एनएडीपीएच का। ये CO2 को फिक्स करते हैं और एक ग्लूकोज बनता है। तो तीन स्टेप्स थे बेटा। अगर तुम डार्क रिएक्शन देखो सो डार्क रिएक्शन को हम तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, है ना। ऐसे डिवाइड कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो अलग-अलग फेजेस हैं बेटा। ये हो गया कार्बोक्सिलेशन, ये हो गया रिडक्शन, और तीसरा फेज है जो बेटा उसको हम बोलेंगे रीजनरेशन। रीजनरेशन, ठीक है। ये हो गया रीजनरेशन। सो यहाँ पे CO2 fix होगी, यहाँ पे तुम्हारी शुगर बनेगी, और यहाँ पे रीजनरेशन किसका होगा? आरयूबीपी का। सो ये तीनों पार्ट है बेटा केल्विन साइकिल का।
मेलविन कैल्विन ने इसको ढूंढा था बाय यूजिंग 14 कार्बन, मतलब कार्बन का जो हैवी आइसोटोप है उसको यूज करके उन्होंने ढूंढा था। चलो आज बात करेंगे फोटो रेस्पिरेशन इन डिटेल, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे बेटा और पूरी साइकिल को एनालाइज करेंगे। उसके बाद दूसरी साइकिल जो आज हम बात करेंगे बेटा उसका नाम है C4 cycle, है ना। स्टार्ट करते हैं पहले फोटो रेस्पिरेशन को। इसको हम बोलते हैं, इसको ढूँढने वाले जो साइंटिस्ट थे ना, उनका नाम था ओटो वारबर्ग, इसलिए इसको वारबर्ग इफेक्ट भी बोलते हैं। This is also called as Warburg effect, या फिर फेमस से इसको, इसको बोलते हैं बेटा C2 cycle. C2 cycle, C2 cycle का मतलब क्यों इसको C2 cycle बोलते हैं, क्योंकि यहां पे जो फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा, first stable product is of two carbon, दो कार्बन का कंपाउंड बनेगा जिसका नाम है फास्फो ग्लाइकोलेट। ठीक है, अब थोड़ा डिटेल में बात कर लेते हैं। वाई फोटोरेस्पिरेशन, जरूरत क्या है बेटा और किसमें होगा? ठीक है, वाई फोटोफॉस्फोरिलेशन, सॉरी फोटोरेस्पिरेशन, ये क्यों होना चाहिए? तो बेटा ये देखो रीजन क्या है इसका कि जो तुम्हारा रुबिस्को है ना, ये डबल एंजाइम है, मतलब ये कार्बोक्सिलेज जैसा नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में काम करता है, लेकिन कुछ कंडीशन में ऑक्सीजनेज जैसा काम करने लगता है। तो इसके पास दो एक्टिविटी, ये कब होगा? जब ऑक्सीजन का पार्शियल प्रेशर ज्यादा होगा, लाइट इंटेंसिटी ज्यादा होगी, और तीसरी चीज टेम्परेचर ज्यादा होगा। तो इन तीनों कंडीशन में ये क्या करेगा बेटा, ये ऑक्सीजनेज जैसा काम करने लगेगा। मतलब क्या हुआ कि ये जो आरयूबीपी है तुम्हारा, है ना, ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा और उसके बाद क्या बनाएगा, एक मॉलिक्यूल बनाएगा टू पीजी, टू फास्फोग्लाइकोलेट, और एक मॉलिक्यूल बनाएगा थ्री पीजीए। तो ये पहला जो प्रोडक्ट है बेटा इसका नाम है टू फास्फो ग्लाइकोलिक एसिड या फिर ग्लाइकोलेट।
ठीक है, और यहाँ पे हो क्या रहा है, अनलाइक द photosynthesis, यहाँ पे photosynthesis में कार्बन का रिडक्शन हो रहा था, यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। इसलिए साइकिल का नाम पीसीओ भी है बेटा। मतलब क्या हुआ, फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेटिक कार्बन ऑक्सीडेशन। ठीक है, तो इसका एक तीसरा नाम भी तुमको मिल गया, इसको पीसीओ भी बोलेंगे, है ना। तो ये पहला प्रोडक्ट बनने की वजह से ये कितने कार्बन का है बेटा, टू कार्बन का, इसलिए साइकिल को हम लोग सी टू साइकिल भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सी टू साइकिल। यहाँ पे फोटोसिंथेटिक कार्बन का क्या हो रहा है बेटा, ऑक्सीडेशन हो रहा है। अगर तुम ध्यान से देखो तो ये पाँच कार्बन था, यहाँ पे कार्बन नहीं है, ये दो कार्बन का कंपाउंड है और ये तीन कार्बन का है। हो गया ना अपना इक्वेशन पूरा, ठीक। अब ये प्रोसेस क्यों होती है, ठीक, तो प्रोसेस होने के पीछे का रीजन ये था कि when rubisco came into existence, जब ये इवॉल्व हुआ, जब एग्जिस्टेंस में आया बेटा, एट that time environment कैसा था, एनवायरमेंट वाज, वाज रिड्यूसिंग, ठीक है, तब तक ये इसका एक्सपोज नहीं हुआ था, ठीक है। अब नाउ कैसा है, नाउ इन्वायरमेंट इज ऑक्सीडाइजिंग। एक बात ये हो गई। और सी थ्री जो प्लांट थे, मतलब जिनमें केल्विन साइकिल चलती थी, वैसे प्लांट को हम बोलते हैं C three plants were basically from temperate, जहाँ पे कम टेम्परेचर होता था वहाँ के थे, टेम्परेट इन्वायरमेंट। बाद में ड्यू कोर्स में जब वो ट्रॉपिकल एरियाज में आए, when they came in tropical areas, tropical या फिर सब tropical, when they came in tropical या फिर सब ट्रॉपिकल एरिया में जब वो आए, तो they start doing the, rather they started doing the photo respiration. लेकिन अगर वो Photorespiration नहीं करते तो क्या होता? तो क्लोरो, इफ अगर मान लो if photorespiration is not happening या if photorespiration does not occur और टेम्परेचर ज्यादा है, ठीक है, तो क्या होगा? There'll be photo oxidation of, of chlorophyll molecules. तो उनको बचाने के लिए, क्लोरोफिल को बचाने के लिए, ठीक है, hence to save, hence to save chlorophyll photorespiration occur. ठीक है, एक चीज और तुम्हें यहां पे ध्यान में रखनी है, वो क्या बेटा, कि Photorespiration occurs in three, तीन सेल ऑर्गेनेल में होता है बेटा। कौन कौन से? देखो स्टार्ट करोगे तो ये होता कहां है, पेरोक्सिसोम में, वहां से स्टार्ट होगा बेटा। Then किसमें होगा, ये होगा फिर माइटोकॉन्ड्रिया में, और उसके बाद फिर से क्लोरोप्लास्ट में। ठीक है, तो स्टार्टिंग कहां से होगी बेटा, स्टार्टिंग होगी क्लोरोप्लास्ट से, यहां से स्टार्ट होगा। ठीक है, यहां से स्टार्ट होगा, पेरोक्सिसोम में जाएगा, पेरोक्सिसोम से माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा। तो सीक्वेंस क्या होगा बेटा, तो क्लोरोप्लास्ट से ये जाएगा पेरोक्सिसोम में, वहां से फाइनली माइटोकॉन्ड्रिया में, और माइटोकॉन्ड्रिया से वापस ये प्रोसेस क्लोरोप्लास्ट में आएगी, है ना। तो तकरीबन 25% लॉस होगा photosynthesis का। कैसे, will try to figure it out. इतनी बात तुम्हें समझ में आ गई होगी, थोड़ी बुकिश लैंग्वेज को जासूसी कर लिया जाए, ठीक है। तो ये तुम्हें कब होगी बेटा, मैंने बोला ब्राइट लाइट, लाइट इंटेंसिटी ज्यादा होनी चाहिए, हाई टेम्परेचर, ठीक है, हाई लाइट ज्यादा होनी चाहिए, हाई ऑक्सीजन, जब भी हाई ऑक्सीजन ज्यादा होगा और CO2 कम होगा तो यहाँ पे होगी। इसको बहुत बारी लोग बोलते हैं वेस्टफुल प्रोसेस, बट एक्चुअली ये वेस्टफुल नहीं है। क्यों नहीं है मैंने तुम्हें एक्सप्लेन करा, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा कि C3 cycle चलने के बजाय ये तीन अलग-अलग सेल ऑर्गेनेल में जाएगा, क्लोरोप्लास्ट, पेरोक्सिसोम और माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। और बहुत सारे रिएक्शंस होंगे और इसको हम पीसीओ साइकिल भी बोलते हैं, फोटोसिंथेटिक कार्बन ऑक्सीडेशन साइकिल। और यहाँ पे जो मेन एंजाइम है वो है, स्टार्टिंग जहाँ से होगी वो रुबिस्को है। और कैसा काम कर रहा है रुबिस्को, ऑक्सीजनेज की तरह काम कर रहा है, है ना। और rather than fixing the CO2 ये ऑक्सीजन को फिक्स कर रहा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई तुम लोगों को, ठीक है। अब आरयूबीपी रिएक्ट करेगा ऑक्सीजन से, क्या बनाएगा, एक बनाएगा दो कार्बन का प्रोडक्ट जिसको बोलेंगे फास्फोग्लाइकोलेट, और एक बनाएगा तुम्हारा तीन कार्बन का जो नॉर्मल पीजीए है, और ये फास्फोग्लाइकोलेट आगे मूव कर जाएगा, है ना। कैसे करेगा मैं बताता हूं। और it loses 75% of the carbon जो photosynthesis में यूज हो सकती है, ठीक है। और कैसे ये लॉस होगा उसको भी हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो पहला स्टेप मैंने तुमको पहले बताया कि नॉर्मली ये नॉर्मल स्टेप है, है ना, केल्विन पाथवे का। लेकिन अब यहाँ पे अब क्या हो रहा है बेटा, CO2 के जगह पे ऑक्सीजन आ रहा है, क्योंकि ये ऑक्सीजनेज जैसा काम कर रहा है, है ना। अगर तुम ध्यान से देखो कि this is, if you you see this cycle, what will come across कि रुबिस्को ने ऑक्सीजन को लिया और दो कार्बन का कंपाउंड बना दिया जिसको बोलते हैं फास्फोग्लाइकोलेट। अब ये फास्फोग्लाइकोलेट का फास्फेट निकला और एक बनाएगा थ्री पीजीए, है ना। तो क्या होगा बेटा, और एक्सेप्टर कौन होगा ऑक्सीजन का, आरयूबीपी, ठीक। अब ये फास्फोग्लाइकेट अपना फास्फेट निकाल के पेरोक्सिसोम में जाएगा और वहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइसिन में, और ग्लाइसिन जो होगी वो माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगी, और माइटोकॉन्ड्रिया में जाने के बाद वो सेरीन में कन्वर्ट होगी, और सेरीन फिर से, आ, कन्वर्ट हो जाएगा, आ, एसिड में, ठीक है, फास्फोग्लिसरेट में, and that will come back again to the chloroplast. लेकिन वो फास्फोग्लाइकोलेट, सॉरी द, फास्फोग्लिसरेट बनने के लिए तुम्हें कम से कम दो ग्लाइसिन चाहिए, मतलब ये साइकिल दो बारी चलनी चाहिए। सो दो बारी अगर ये साइकिल चलेगी तो एक तुमको थ्री पीजीए मिलेगा। मतलब क्या हुआ कि इस प्रोसेस में, है ना, इस प्रोसेस में क्या हो रहा है बेटा कि दो बारी अगर नॉर्मल अगर तुम, अ, कैल्विन साइकिल चलाओगे तो तुमको कितना मिलेगा, थ्री पीजीए।
टू इंटू टू फोर मिलेगा। यहाँ पे दो बारी चलाओगे तो तुमको कितना मिलेगा, दो तो इधर मिल गया और एक मिलेगा तीन, मतलब ये 75% ही photosynthesis कर रहा है और 25% का लॉस हो जा रहा है। कैसे मैं समझाता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे ऑक्सीजन बाइंड करेगा और फास्फोग्लाइकोलेट बनाएगा और ये फास्फोग्लाइकोलेट वापस से आ जाएगा किसमें, पेरोक्सिसोम में, अपना फॉस्फेट ग्रुप लूज करने के लिए, है ना। और उसके बाद जो होगा ये कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइसिन में। अगर तुम ये ध्यान से देखो तो क्या हो रहा है, अगर तुम बहुत ध्यान से देखोगे तो आरयूबीपी ऑक्सीजन को ले रहा है, एक बन गया तुम्हारा फास्फोग्लाइकोलेट और एक बन गया थ्री पीजीए, ये चला जाएगा कैल्विन साइकिल में, है ना। दो बनने के बजाय एक ही बन रहा है, लेकिन 50% का लॉस नहीं है। कैसे? ये फास्फोग्लाइकोलेट कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइऑक्सिलेट में और ये ग्लाइऑक्सिलेट आ जाएगा तुम्हारा वापस से पेरोक्सिसोम में। अब यहां से ये कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइऑक्सिलेट ग्लाइसिन में। अब ग्लाइसिन आएगा माइटोकॉन्ड्रिया में और दो ग्लाइसिन चाहिए होंगे, दो ग्लाइसिन चाहिए होंगे हमको एक सेराइन बनाने के लिए, मतलब ये साइकिल दो बारी यूज होगी। कैसे मैं समझा रहा हूं तुमको। अब ये सेरीन फिर से आएगा तुम्हारा पेरोक्सिसोम में, कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी पायरुवेट में, वहां से कन्वर्ट होगा ग्लिसरेट में और एनएडी का यूज कर लेगा, है ना। अब ग्लिसरेट यहां से जाएगा और एक एटीपी को यूटिलाइज करेगा और पीजीए में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब इसमें एक्स्ट्रा एटीपी भी यूज हो रहा है और एक्स्ट्रा एनएडीपीएच भी यूज हो रहा है, है ना। अब कैसे तुम समझोगे, चलो मैं तुमको एकदम सिंपल, आ, तरीके से समझा देता हूं। Let's have a three boxes over here. एक बॉक्स ये हो गया अपना, ये दूसरा बॉक्स और ये तीसरा बॉक्स, ठीक है। यहाँ पे तुम्हारा आरयूबीपी था, ये तुम्हारा क्लोरोप्लास्ट है बेटा, यहाँ से स्टार्ट होना है। ये तुम्हारा पेरोक्सिसोम है और ये है माइटोकॉन्ड्रिया। बहुत कम ऐसे, आ, प्रोसेस होते हैं जो तीन सेल ऑर्गेनेल में होते हैं। अब यहाँ पे एक्सेप्टर क्या है बेटा, आरयूबीपी 5 कार्बन वाला है ना, इसने ऑक्सीजन को एक्सेप्ट किया। अब यहाँ पे रुबिस्को की जरूरत पड़ेगी अपने को, रुबिस्को यूज कर रहा है, ठीक है। अब क्या बना, यहाँ पे टू पीजी, टू फास्फोग्लाइकोलेट बना और प्लस थ्री पीजीए एक मॉलिक्यूल बन गया, ठीक है। ये पीजीए निकल के फिर से ये कैल्विन साइकिल चला लेगा अपनी, ठीक है, ये कैल्विन साइकिल चलाएगा। अब ये टू पीजीए कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइकोलेट में। अब ये ग्लाइकोलेट आ जाएगा इधर, यहाँ पे आके पेरोक्सिसोम में ये ग्लाइऑक्सिलेट में कन्वर्ट होगा, और यहां से एक अमाइनो ग्रुप को लेगा, ट्रांसएमिनेशन रिएक्शन होगा यहाँ पे, और ये कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइसिन में। अब दो ग्लाइसिन मिलके, दो मतलब ये साइकिल दो बारी चलनी चाहिए, दो ग्लाइसिन मिलके एक सेराइन बनाएगी, ठीक है। ये कन्वर्ट हो जाएगा, यहां से अपना अमोनिया दे देगा इसको, और ये अमोनिया दे के ये कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी पायरुवेट में, ठीक है। हाइड्रोक्सी पायरुवेट यहाँ पे जाके रिड्यूस होगा, मतलब N A D P H या rather I should write the N A D H और एन ए डी प्लस यहाँ पे बन जाएगा। अब ये रिड्यूस होके क्या बनाएगा बेटा, रादर ऑक्सीडाइज होके क्या बनाएगा, ये बनाएगा ग्लिसरेट, ठीक है। और ये ग्लिसरेट यहाँ पे एटीपी को यूज करेगा, एडीपी, और ये कन्वर्ट हो जाएगा बेटा किसमें, थ्री पीजीए में, है ना। तो मतलब ये साइकिल को दो बार चलाना पड़ेगा। अगर तुम यहाँ पे देखते हो कि आर यू बी पी, ठीक है, दो R U B P plus two oxygen लोगे तो क्या बनेगा यहाँ पे, दो मॉलिक्यूल थ्री पीजीए का प्लस दो मॉलिक्यूल बनेगा टू पीजी का, और पीजी दो ये पीजी जो है फास्फोग्लाइकोलेट, ये तुम्हें वापस से पूरी रिएक्शन के बाद एक थ्री पीजीए बना देगा, ठीक। तो मतलब ये दो और ये प्लस एक, ये दोनों मिलके कितने बन गए बेटा, थ्री पी, थ्री मॉलिक्यूल किसके, थ्री पीजीए के, है ना। तो मतलब नॉर्मली अगर यहाँ पे CO2 होता तो क्या होता, दो मॉलिक्यूल अगर आरयूबीपी लेता तो चार मॉलिक्यूल बनता थ्री पीजीए का, लेकिन यहाँ पे कितना बन रहा है, तीन, मतलब एक का लॉस हो रहा है। तो मतलब फोटोसिंथेटिक एबिलिटी का लॉस कितना हो रहा है बेटा, 25% लॉस हो रहा है, 75% ही photosynthesis हो रही है, है ना। और किस चीज का लॉस हो रहा है, और लॉस हो रहा है इसके अलावा लॉसेस क्या क्या है बेटा, तो लॉस क्या है, लॉसेस जो है बेटा, एक है कि नॉर्मली चार मिलने चाहिए तो तुमको केवल तीन मॉलिक्यूल थ्री पीजीए का मिल रहा है, है ना, आफ्टर टू साइकिल। और क्या हो रहा है, एटीपी यूज हो रहा है, एटीपी का यूज हो रहा है, और साथ में किसका यूज हो रहा है बेटा, साथ में यूज हो रहा है एनएडीएच का, ठीक है। ये एनर्जी है, तो एनर्जी भी लग रही है और साथ में एक थ्री पीजीए का नुकसान भी हो रहा है, तो इतना लॉस हो रहा है, इसलिए लोग बोलते हैं कि वेस्टफुल प्रोसेस है।
एक ग्रुप ऑफ साइंटिस्ट बोलता है कि ये वेस्टफुल प्रोसेस है क्योंकि यहाँ पे लॉसेस हो रहे हैं, लेकिन दूसरे साइंटिस्ट बोलते हैं कि अगर ये लॉसेस नहीं होते, दूसरा ग्रुप बोलता है अगर ये लॉसेस नहीं होते तो क्लोरोफिल ऑक्सीडाइज हो जाता, तो जिससे और बड़ा लॉस हो सकता था, तो ये बचा रहा है उनको। ये बात समझ में आ गई। चलो एक काम करता हूं, मैं एक एक स्टेप्स में लिखता हूं। पहले देखते हैं क्लोरोफिल में क्या होता है। सो क्लोरोफिल में बेसिकली क्या हो रहा है बेटा? सो क्लोरोफिल में हो रहा है कि तुम्हारा जो आरयूबीपी है ये रिएक्ट कर रहा है ऑक्सीजन से, क्या बना रहा है? एक मॉलिक्यूल बना रहा है टू फॉस्फो ग्लाइकोलेट का और एक मॉलिक्यूल थ्री फास्फो ग्लिसरेट का, ठीक है। इसका फास्फेट ग्रुप निकल जाएगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा ग्लाइकोलेट में। अब ग्लाइकोलेट आ गया पेरोक्सिसोम में, ठीक है। अब यहां पे क्या होगा, ग्लाइकोलेट कन्वर्ट होगा ग्लाइऑक्सिलेट में और ये ग्लाइऑक्सिलेट कन्वर्ट होगा फिर से ग्लाइसिन में, ठीक है। अब ये ग्लाइसिन जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया में, माइटोकॉन्ड्रिया में जाएगा। अब ये दो ग्लाइसिन चाहिए हमको, दो ग्लाइसिन मिलके एक सेराइन बनाएंगे, दोनों अमाइनो एसिड हैं बेटा। अब ये सेराइन अपना अमाइनो ग्रुप देगा, अब ये सेराइन बाद में कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, हाइड्रोक्सी पायरुवेट में। ये कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी, इधर लिख देता हूं, सेराइन फिर से कहां पे आएगा बेटा, सेराइन वापस से आएगा पेरोक्सिसोम में, और पेरोक्सिसोम में आने के बाद क्या करेगा, इसको एनएडीएच लेगा और एनएडी प्लस बना देगा, ये कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी, हाइड्रोक्सी पायरुवेट में। एक minute, there some problem in that, ये हटा देते हैं। ये कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी पायरुवेट में, ये कन्वर्ट हो जाएगा बेटा हाइड्रोक्सी पायरुवेट में। क्यों कन्वर्ट होगा कि अपना amino acid, amino group release कर देगा। अब ये प्रोसेस हो रही है पेरोक्सिसोम में, फिर क्या होगा बेटा, उसी में it is going to utilise NADH और एनएडी प्लस बना देगा और ये फिर से कन्वर्ट हो जाएगा ग्लिसरेट में। अब ये ग्लिसरेट, ये वाला जो ग्लिसरेट है ये एंटर करेगा क्लोरोप्लास्ट में। अब ये क्लोरोप्लास्ट में कहानी चलेगी। अब क्लोरोप्लास्ट में जब ये एंटर करेगा तो ग्लिसरेट ये यूज करेगा एटीपी को और कन्वर्ट हो जाएगा फास्फोग्लिसरेट में, थ्री फास्फोग्लिसरेट में, ठीक है। तो A plus ADP plus PI निकलेगा, है ना। अब देखो ये जो होगा वापस से थ्री पीजीए कैल्विन साइकिल में जाएगा। तो तुम्हें ये समझ में आ गया होगा कि रीजनरेट करने के लिए एक थ्री फास्फोग्लिसरेट को फिर से रीजनरेट करने के लिए ये पूरी साइकिल तुमको दो बारी चलानी हो रही है, है ना। इसलिए 75% इंटैक्ट photosynthesis, 25% का लॉस हो रहा है, प्लस एटीपी भी जा रहा है, प्लस एनएडीएच भी जा रहा है। तो ये दो पावर भी खत्म हो रही है। ये सारी कहानी क्लोरोफिल को बचाने के लिए है, ठीक है। क्लियर है बेटा? मतलब ये थोड़ी महँगी प्रोसेस है, इकोनॉमिकली कॉस्टली है बेटा, कॉस्टली है। अब नेचर कोई कॉस्टली चीज को नहीं छोड़ेगा तो क्या करेगा नेचर? नेचर के पास दो रास्ते हैं इसको बचाने के लिए। Nature has the two ways, दो तरीके हैं, देर बी टू वेज। पहला, कोई भी चीज देखो, तुम बोलते हैं ना कि कोई चीज अगर बदलनी है तो टाइम और स्पेस में बदलो, या तो टाइम चेंज करो या फिर जगह बदल दो, है ना। तो इन्होंने दोनों काम पे, दोनों चीजों पे काम किया। तो पहला काम किया था कि उन्होंने जगह ही बदल दिया, चेंज द स्पेस। कोई भी चेंज होती है ना टाइम एंड स्पेस में होती है, टाइम एंड स्पेस बेटा। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया, पहले में क्या किया, स्पेस ही बदल दिया, ठीक है, सॉरी। और यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि स्पेस ही बदल दिया। स्पेस क्या, किसका स्पेस बदलना पड़ेगा, रुबिस्को का स्पेस चेंज हो गया, रुबिस्को का, रुबिस्को चेंज प्लेस, रुबिस्को की जगह बदल दी गई, रुबिस्को चेंजेस इट्स प्लेस या इट्स लोकेशन। नॉर्मली रुबिस्को कहाँ पे होता है बेटा, मीजोफिल में। अब मीजोफिल में छोड़ दिया, मीजोफिल में नहीं होगा। अब मीजोफिल से निकल के कहाँ पे चला गया, बंडल शीथ में, मतलब पूरा चेंज हो गया, मतलब ये एनाटॉमिकल चेंज कर दिया इसने, एनाटॉमी ही चेंज कर दिया, एनाटॉमिकल चेंज हो गया बेटा। और ये एनाटॉमी को हम बोलेंगे, ये this anatomy is called as Kranz anatomy. Detail में बात करते हैं बेटा, क्रेंज एनाटॉमी, ठीक है। ये भी हैबरलैंड ने ढूंढा था इसको, इसके बारे में बात करते हैं। ये फेमस साइंटिस्ट थे हैबरलैंड, जिन्होंने क्रैंज एनाटॉमी ढूंढा। क्या है मैं बात करता हूं, अब इधर कर देता हूं एरो, यहाँ पे जगह कम है। अब दूसरी चीज क्या हुई, दूसरी चीज ये हुई बेटा कि टाइम चेंज कर दो, टाइम चेंज है ना। तो टाइम चेंज किसने किया बेटा, एक ग्रुप था और ऐसे प्लांट को हम लोगों ने बोला जो ज-, जहां पे इसकी लोकेशन चेंज हो गई थी और क्रैंज एनाटॉमी हो गई। ये मिलता किसमें बेटा, ये c4 प्लांट में मिलता है। क्यों c4 plants बोलेंगे, बात करते हैं। अब यहाँ पे टाइम चेंज हो गया, मतलब stomata will open only in night, है ना। जब तक स्टोमेटा ओपन नहीं होगा बेटा उसको CO2 मिलेगा नहीं, है ना। तो इन्होंने पूरा चेंज कर लिया। ये चेंज किसके अंदर हुआ, ये नया ग्रुप बन गया प्लांट का, उसको बोलते हैं कैम प्लांट्स। दोनों के बारे में अलग-अलग बातें होंगी, क्लियर है। ये नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे कैम प्लांट के बारे में। आज हमारा पूरा डिस्कशन होगा c4 प्लांट पे, ठीक है। थोड़ी बुक देख लेते हैं। तो c4 प्लांट जो सबसे पहले जिसका पाथवे ढूंढा, एक्चुअली वो दूसरे साइंटिस्ट थे, कोटचेक उनका नाम था, उन्होंने शुगर केन और दूसरे प्लांट्स में देखे इसको, है ना। लेकिन उनको ये साइकिल ठीक से पता नहीं थी, तो साइकिल ढूँढने का जो काम था वो ढूंढा था एमडी, हैच और सीआर स्लैक ने। तो हैच और स्लैक साइकिल भी इसको बोलते हैं, और दूसरा नाम है c4 प्लांट, ठीक है। अब थोड़ी कहानी समझने की कोशिश करते हैं। कहानी कैसे समझोगे बेटा कि ये कोई अलग तरह की प्रोसेस नहीं है। कोई भी photosynthesis बिना c3 के नहीं हो सकती, क्योंकि c3 is the only cycle जो शुगर बना सकती है। तो यहां पे क्या होने वाला है, यहां पे चेंज होगा केवल कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन करने का तरीका, और शुगर बनाने के तरीके में कोई चेंज नहीं होगा। तो ये खाली जितने भी नए तरीके इजाद हुए ना बेटा, ये केवल कार्बन डाइऑक्साइड को फिक्स करने के हैं, ये शुगर बनाने का तरीका नहीं होता है। तो at the bottom of the all cycles C3 is always there. अगर तुम्हारे दिमाग में ये बात है कि c3 खत्म हो गई तो भूल जाओ, ये नहीं होगी, because it is only way to make sugar, है ना, इन plants.
तो चेंजेस क्या हुए भाई? तो changes, changes occur the way CO2 is fixed. CO2 को कैसे फिक्स करना है, इसमें ही चेंजेस हुए। ये दो तरीके तुमने देखे थे बेटा, एक था तुम्हारा C4 cycle और दूसरा है कैम साइकिल, ठीक है। और दोनों साइकिल का काम केवल CO2 fix करना है। एक बार इन्होंने CO2 fix कर दिया, बाद में ये CO2 इधर ही देंगे, कैल्विन साइकिल को ही देंगे और कैल्विन साइकिल ऑपरेट होगी। इतनी बात समझ में आ गई हो तुम लोगों को। चलो अब बात करते हैं बेटा क्रैंज एनाटॉमी क्या होती है, है ना। मैं पहले तुमको कुछ डायग्राम दिखाता हूं और उसके बाद हम बात करते हैं कि क्या होती है और इसको C4 cycle क्यों बोलते हैं। Where is the Kranz anatomy? I will show you. I have diagram, नहीं तो मैं खुद ही बनाता हूं। I don't know whether you can see this. ये अगर तुम ध्यान से देखो, चलो मैं बना देता हूं तुम्हारे लिए, है ना, that is going to be more appropriate. ठीक है, यहाँ पे मैं बना देता हूँ। देखो क्रैंज एनाटॉमी में क्या होगा, ठीक है। सो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, चलो मैं पहले ये बना देता हूँ। ये मान लो लीफ है, ये एडैक्सियल और अबैक्सियल एपिडर्मिस, ये तुम्हारी बंडल शीथ है बीच में, और उसके पास बड़ी-बड़ी जो बाहर की जो शीथ सेल्स हैं, बंडल शीथ सेल्स, ये है बेटा, इसके अंदर बड़े-बड़े क्लोरोप्लास्ट हैं, लेंस शेप्ड क्लोरोप्लास्ट हैं। अब अंदर तुम देखो तो what will find कि ये मेसोफिल सेल्स हैं, दोनों साइड में मैंने स्टोमेटा नहीं बनाया हुआ है, है ना, ऐसा मतलब नहीं कि स्टोमेटा नहीं है। तो ये देखो क्रैंज एनाटॉमी है। क्रैंज एनाटॉमी का फायदा, क्रैंज का मतलब क्या होता है बेटा, कलर चेंज कर देते हैं जो तुम्हें दिखे, है ना। क्रैंज एनाटॉमी का मतलब होता है, Kranz is a German word, इसका नाम होता है रीत। रीत का मतलब क्या होता है बेटा, एक तरह का गार्लैंड, जो ऐ-, जो ऐसे गार्लैंड होते हैं ना, ऐसे ऐसे गार्लैंड होते हैं जो मल्टर्स, मल्टायर्स होते हैं, जो शहीद होते हैं उनको पहनाते हैं, है ना, तो वैसा ही होता है। तो इसकी एनाटॉमी वैसे ही है। अब दो तीन क्वेश्चन जो तुम्हें ध्यान देना है, जैसे ये हो गई इसकी एपिडर्मिस, this sorry, ये हो गई एपिडर्मिस बेटा, एपिडर्मिस। ये हो गया मीजोफिल। यहाँ पे क्या तुमको लिखना है, मीजोफिल, इसके पास लैक्स रुबिस्को, इसको रुबिस्को नहीं दिया क्योंकि रुबिस्को को एक्सपोज नहीं करना अपने आप को। ये हो गई bundle sheath cell, bundle sheath cell के पास रुबिस्को है, ठीक है, विथ रुबिस्को। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि जो साइकिल चलनी है सी थ्री साइकिल यहाँ पे चलेगी, they operate the C three cycle, मतलब शुगर मेकिंग काम कहाँ पे होगा, बंडल शीथ में होगा, मीजोफिल में नहीं होगा। मीजोफिल का काम क्या है, ओनली CO2 fixation, ठीक है। तो अब इसको भी कुछ एंजाइम चाहिए होंगे ना बेटा अलग होने के लिए, है ना। और ये हैबरलैंड का मॉडल है, इसको हम बोलते हैं Kranz anatomy, this is called as Kranz anatomy. ये बात समझ में आ गई तुम लोगों को, ये है क्रेंज एनाटॉमी, ठीक है। अब C4 cycle में और क्या-क्या चाहिए, देखो C4 cycle क्यों बोलते हैं, तो पहला चीज होगा कि जो कार्बन का एक्सेप्टर होगा, carbon sorry CO2 acceptor, I should write, come on, ठीक है, ये सो सी CO2 acceptor कौन है यहाँ पे, तो वो तुम्हारा आरयूबीपी नहीं होगा। CO2 acceptor is a different molecule जिसको बोलते हैं हम PEP, phosphoenol pyruvate. This is the phosphoenol pyruvate. ये है बेटा CO2 acceptor, ठीक है। First stable compound, compound is oxaloacetate, और जो बाद में कन्वर्ट हो जाता है मैलिक एसिड में, ऑक्सैलो एसीटेट। ये this is 4 carbon compound, इसलिए साइकिल को हम C4 cycle बोलते हैं। So it is 4 carbon compound, hence it is called as, called as C4 cycle, ठीक है। अब ये कहां कहां पे ऑपरेट होती है, दो प्लेसेस, एक है मीजोफिल। मीजोफिल में क्या होता है बेटा, CO2 absorption एंड फिक्सेशन, ठीक है। और दूसरा है बंडल शीथ। अब बंडल शीथ देखो बेटा, इसके पास ना ग्रैना नहीं होता है, बंडल शीथ के पास ग्रैना नहीं है, नो ग्रैना, मतलब ये लाइट रिएक्शन नहीं कर सकता। इसके पास ग्रैना है और ये लाइट रिएक्शन कर सकता है, तो डार्क रिएक्शन की जगह बदल गई है ना, ये लाइट रिएक्शन कर सकता है, ये लाइट रिएक्शन नहीं कर सकता है। नो ग्रैना मतलब नो लाइट रिएक्शन, है ना, ठीक है। और ये क्या करेगा, ये सी थ्री साइकिल चलाएगा, और सी थ्री साइकिल का काम क्या है बेटा, शुगर को बनाना, है ना, ग्लूकोज को बनाना। मतलब ये, ये सारे सी ओ टू को एब्जॉर्ब करके ट्रांसफर कर देगा बंडल शीथ सेल में, जहां पे सी ओ टू का फिक्सेशन होने के बाद जो सी ओ टू बनी है, तो यूजुअली क्या होता है कि ये पेप लेगा, इसको फॉस्फोइनॉल पायरुवेट लेगा, ऑक्सैलो एसीटेट में कन्वर्ट हो जाएगा, ऑक्सैलो एसीटेट कन्वर्ट हो जाएगा मैलिक एसिड में, और वो मैलिक एसिड आएगा फिर से बंडल शीथ में, जहां पे वो सी ओ टू को छोड़ेगा। सी ओ टू को छोड़ने के बाद सी ओ टू यूज हो जाएगी कैल्विन साइकिल में, वो कन्वर्ट होगा पायरुवेट में, पायरुवेट से फिनाइल पायरुवेट बनाएगा, फिनाइल पायरुवेट से फिर वापस वो फाइनल फिनाइल पायरुवेट चला जाएगा किसमें, मीजोफिल सेल में। चलो वो भी कहानी कर लेते हैं, then I will show you the diagram. तो पहले ये बना लेते हैं अपनी मीजोफिल सेल, एक बड़ा सा कंपार्टमेंट, क्योंकि देखो दो अलग-अलग कंपार्टमेंट बन गए हैं। सी थ्री में एक ही कंपार्टमेंट था, कंपार्टमेंटलाइजेशन हो गया बेटा, एनाटॉमी चेंज हो गई, स्पेस चेंज हो गया है। ऊपर वाला है, इसको हम बोलेंगे बेटा mesophyll, this is your mesophyll, इसके पास रुबिस्को नहीं है, और ये बंडल शीथ जिसके पास रुबिस्को है, ठीक है, लेकिन ग्राइना नहीं है। क्लियर है बेटा इतनी बात? तो यहां पे क्या होगा, सी ओ टू आएगी, यूजुअली ये बाइकार्बोनेट के फॉर्म में आती है इसके अंदर, यहाँ पे पेप है, पेप इसको लेगा और कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सैलो एसीटेट में। ये ऑक्सैलो एसीटेट बहुत ज्यादा स्टेबल नहीं होता, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा मैलिक एसिड में। ये दोनों चार कार्बन वाले हैं, ठीक है। अब मैलिक एसिड आ जाएगा कहाँ पे, बंडल शीथ में। अब मैलिक एसिड यहाँ आने के बाद ये बेटा it will give the C O two बाहर निकाल देगा, और सी ओ टू यूज हो जाएगी किसमें, कैल्विन साइकिल में, ठीक है। अब मैलिक एसिड कन्वर्ट होगा बेटा पाइरुवेट में, पायरुवेट में, ठीक है। पायरुवेट से ये फिर से कन्वर्ट हो जाएगी फिनॉल, फॉस्फोफिनॉल पायरुवेट में, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट में, और यहाँ पे इसको एटीपी लगेगी, एटीपी कन्वर्ट हो जाएगा एएमपी में और पीपीआई बाहर आ जाएगा, है ना। अब ये फिर से वापस पहुँच जाएगा फास्फोइनॉल पायरुवेट अंदर। यहाँ पे जो एंजाइम लगेगा बेटा उसका नाम है पेप कार्बोक्सिलेज। कौन सा? पेप कार्बोक्सिलेज। सो ये एंजाइम यहाँ पे रुबिस्को नहीं है, ये है पेप कार्बोक्सिलेज। यहाँ पे जो एंजाइम है बेटा ये रुबिस्को है, इसमें रुबिस्को लगेगा, तो रुबिस्को का तो कुछ जगह चेंज हो गई है ना। और केल्विन साइकिल बॉटम पे चल रहा है, it has not got change at all. ये तुम्हें बेसिक इंफॉर्मेशन ध्यान में रखनी है। क्लियर है बेटा? चलो थोड़ी जासूसी कर लें। तो एमडी हैच और स्लैक ने ये साइकिल दी थी, ठीक है, कॉटचेक ने पहले देखा था। तो यहाँ पे क्या हुआ कि जो CO2 का फिक्सेशन होता है वो चार कार्बन कंपाउंड होता है, उसका नाम है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड और ऑक्सैलो एसिटेट, ठीक है, इसलिए प्लांट को बोलते हैं c4 प्लांट। ये बात मैंने तुमको बताई थी। अब इसमें एनाटॉमिकल चेंजेस होते हैं, यहाँ पे क्रेंज एनाटॉमी होती, मैंने बता के रखा तुमको। क्रेंज एनाटॉमी में बंडल शीथ थोड़ी ज्यादा डेवलप हो जाती है, क्योंकि बंडल शीथ जो सेल्स वैस्कुलर बंडल के अराउंड होती है लार्ज होती है, इसके पास या तो ग्रेना नहीं होता है और लेस डेवलप ग्रेना होता है, है ना। मीजो सेल के पास क्लोरोप्लास्ट छोटे होते हैं, ठीक है, लेकिन उनका ग्रेना डेवलप होता है, मतलब वो लाइट रिएक्शन बहुत अच्छे से कर पाएँगे। देन CO2 जो ली जाती है फिक्स होती है किसमें, ऑक्सैलो एसिटेट में। करता कौन है बेटा? पेप कार्बोक्सिलेज करता है, उसका नाम पेपको भी है, ये एंजाइम है बेटा, पेपको करेगा, पेप कार्बोक्सिलेज। पेपको का पूरा नाम क्या है बेटा? PEPCO is also called as PEP carboxylase, phosphoenol pyruvate carboxylase. ये फिक्सर है बेटा रुबिस्को की जगह पे, ये फिक्स कर रहा है, है ना। तो अब चार कार्बन कंपाउंड बना, अब वो आएगा मीजोफिल से, पहले वो ऑक्सैलोएसिटेट कन्वर्ट हो जाएगा मैलिक एसिड में, और मैलिक एसिड ये फिर से क्योंकि मैलिक एसिड की वो एंट्री है, मैलिक एसिड आएगा बंडल शीथ में, ठीक है, और बंडल शीथ में आके ये कन्वर्ट हो जाएगा पायरुविक एसिड में, और CO2 को निकाल देगा, और CO2 को यूज कर दिया जाएगा क्योंकि ये कंसंट्रेट करेगा CO2 को बंडल शीथ सेल के अंदर, so that the Calvin cycle run. यहाँ पे रुबिस्को अपना काम करता रहेगा, ठीक है। और केल्विन साइकिल एक्चुअली जो भी शुगर बनेगी वो फिर से केल्विन साइकिल से वो उसको ट्रांसपोर्ट कर देगी थ्रू द फ्लोएम।
ठीक है। अब पायरुविक एसिड जो जनरेट हुआ ये एटीपी को लेगा और कन्वर्ट हो जाएगा फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड या फास्फोइनॉल पायरुवेट में, ठीक है, बाय कंज्यूमिंग वन एटीपी। तुम्हें याद है यहाँ पे ये रखना है कि इसको दो टू फॉस्फेट बॉन्ड लगेंगे, है ना, क्योंकि ये कन्वर्ट हो जाएगा, एटीपी कन्वर्ट हो जाएगी एएमपी में और पीपीआई निकल जाएगा, मतलब एक एटीपी से ज्यादा एनर्जी इसको लग रही है। ये चीज तुम्हें ध्यान में रखना है। तो एएमपी का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है। और इसको जनरेट करने के लिए तुमको दो एटीपी लगेंगे, जो एटीपी कन्वर्ट करेगा एएमपी को, ठीक है। तो इसमें क्या होगा कि दो एक्स्ट्रा एटीपी लगेंगे, ठीक है। और ये हर एक प्रोसेस में अगर तुम ऐसे टोटल करोगे तो एक कार्बन डाइऑक्साइड के पीछे दो एक्स्ट्रा एटीपी लग रहे हैं, मतलब अगर सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड की बात करोगे तो बारह एक्स्ट्रा लगेंगे। तुम्हें पता है six C O two normal case में एक ग्लूकोज देता है, है ना। और यहाँ पे तुम देख रहे हो कि एक सी ओ टू के पीछे दो एटीपी एक्स्ट्रा यूज हो रहे हैं, है ना। ये दो एटीपी एक्स्ट्रा यूज हो रहे हैं। टोटल कितना होगा बेटा अगर तुम देखोगे तो सिक्स इंटू टू मतलब ट्वेल्व एटीपी एक्स्ट्रा लगेंगे, इतना एक्स्ट्रा लगेंगे। नॉर्मली लगते कितना है एटीन, एटीन में ये ट्वेल्व जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा थर्टी एटीपी। ये बात तुम्हें ध्यान में रखना है। और एक बात और ध्यान में रखना है कि c4 प्लांट कैसे होते हैं। तो c4 plants ये होते हैं ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल होते हैं, ठीक है। यूजुअली हाई टेम्परेचर पे ग्रो करते हैं, ग्रासेस होते हैं, जैसे तुम्हारे सारे हो गए जो गर्मी में मिलते हैं ग्रासेस, ओके। और, और क्या होता है, ओनली ट्री, एक ही ट्री है जो c4 है, ओनली ट्री c4 plant, उसका नाम है बेटा आर्टिप्लेक्स। और सारे के सारे जो हैं ग्रासेस हैं, छोटे प्लांट हैं, हर्ब्स हैं, ये आर्टिप्लेक्स प्लांट का नाम है। इतनी बात तुम्हें क्लियर हो गई है। तीस एटीपी मतलब बारह एटीपी एक्स्ट्रा लग रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये बार-बार बोला जाता है कि C4 is a better photosynthesizer than C3, लेकिन ये कहानी कब की है बेटा? जब टेम्परेचर ज्यादा है, लाइट इंटेंसिटी ज्यादा है, ऑक्सीजन का लेवल ज्यादा है, क्योंकि don't forget you are using extra twelve ATPs, है ना। तो वो तुम्हें ध्यान में रखना है आंसर करने के पहले। अगर टेम्परेचर कम होगा तो ये कहानी होगी। तो तुमने ये देख लिया एटमॉस्फेरिक CO2 आ रहा है, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में फॉस्फोइनॉल पायरुवेट इसको ले रहा है, ठीक है, और बना क्या रहा है बेटा, इसको ये बना रहा है सी फोर एसिड जो ऑक्जेलो एसिटेट है, ट्रांसपोर्ट कर दे रहा है मैलिक एसिड को, ठीक है, मैलिक एसिड सी ओ टू निकाल दे रहा है, डिकार्बोक्सिलेशन कर रहा है और फिर से पायरुवेट में कन्वर्ट हो रहा है, पायरुवेट फिर से कन्वर्ट होगा किसमें, फिनाल फॉस्फोफिनाल पायरुवेट में। दिस इज द कंडीशन, ठीक है। स्टेप्स के बारे में एक बार फिर से देख लेते हैं। प्राइमरी एक्सेप्टर कौन है बेटा, फॉस्फोइनॉल पायरुवेट है। ये कहानी तुम्हें याद रखनी है पूरी, है ना। और ये कितने कार्बन का है, ये तीन कार्बन का है, लेकिन जब कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेप्ट करेगा तो चार कार्बन में कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। और जो मेन एंजाइम है उसको पेपको या फिर पेपकेज बोलेंगे, ना कि रुबिस्को, क्योंकि मीजोफिल में रुबिस्को नहीं होगा, मैंने पहले ही बताया। जो पहला कंपाउंड बनेगा होगा ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ठीक है, इसलिए साइकिल को सी फोर बोलते हैं, है ना। सो ये फिर कन्वर्ट हो जाएगा आगे जाके मैलिक एसिड में यूजुअली, और अस्पार्टिक एसिड समटाइम, और बाद में ये जाएगा कहां पे, it will go into the कहां, बंडल शीथ में, जहां पे ये अपनी सी ओ टू रिलीज करेगा और कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में, और पायरुवेट फिर से रीजनरेट करेगा फॉस्फोइनॉल पायरुवेट, है ना। अब जब ये अंदर आएगा तो रिलीज कर देगा सी ओ टू को, और ये जो रिलीज सी ओ टू है ना बेटा, फिर से सी थ्री साइकिल चलाएगी, क्योंकि बंडल शीथ में रुबिस्को होता है लेकिन बंडल शीथ में पेपकेज नहीं होगा, ठीक है। तो सी थ्री पाथवे हर जगह होना है, कोई भी ऐसा पाथवे आज तक नहीं बना जो विदाउट सी थ्री पाथवे को के वर्क करे। I am talking about photosynthesis, ठीक है, क्लियर है बेटा ये बात? Okay, so C four plants are special because of the एक स्पेशल लीफ एनाटॉमी होती है, वो क्या मैंने दिखाया तुमको, और ये अच्छे से काम करते हैं हाई टेम्परेचर पे, और इनके पास हाई लाइट इंटेंसिटी पे भी कोई दिक्कत नहीं है, और इनको इनके अंदर फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता, जो फोटोसिंथेटिक लॉसेस नहीं होंगे, और उनकी प्रोडक्टिविटी भी अच्छी होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो तुम्हें ध्यान में रखना है। क्लियर है बात ये? ठीक है। तो कहां पे मिलेंगे? ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में, लेकिन मेन पाथवे अभी भी सी थ्री ही है, ठीक है। और इनकी जो एनाटॉमी है, you can see over here, ये देखो मीजोफिल सेल्स दिख रही हैं, और यहाँ पे जो तुम्हें सेल दिख रही है ये वाली, ये है बेटा बंडल शीथ सेल्स, है ना। तो क्रैंज एनाटॉमी हो गई, और यूजुअली इनके पास the bundle sheath may form the several layer around the vascular bundle, They have the large number of the chloroplast, thick walled होगा और उनके बीच में इंटरसेलुलर स्पेसेस नहीं होंगे। ये क्रांज एनाटॉमी तुम्हें दिख रही है। और फिर ध्यान से अगर तुम देखोगे तो ये बंडल शीथ सेल हैं, बाकी सेल मीजोफिल हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस है बेटा, ध्यान से अगर तुम देखो एटमॉस्फेरिक CO2 आ रहा है, एक्सेप्ट कौन कर रहा है, फास्फोइनॉल पायरुवेट एंजाइम कौन है, पेपकेज या पेपको बोलोगे। पहला जो फॉर्म हो रहा है चार कार्बन वाला ऑक्सैलोएसिटेट, ये कन्वर्ट हो जा रहा है मैलेट में या फिर मैलिक एसिड में। अब मैलेट और in the presence of malate dehydrogenase enzyme के बारे में उतनी बात नहीं करनी है। अभी यहाँ पे बंडल शीथ सेल है, ये सारी कहानी हो रही थी मीजोफिल में। अब मैलिक एंजाइम जो है वो कन्वर्ट कर देगा इसको पायरुवेट में और ये CO2 यहाँ पर निकल के जिसको कैल्विन साइकिल में यूज करेंगे। अब पायरुवेट फिर से वापस रीजनरेट करेगा, तुम ये ध्यान से देखो एटीपी कन्वर्ट हो रहा है एएमपी में और फिर से पेप बन गया। So this is the entire pathway that we see over here, ठीक है। मुझे लग रहा है तुम्हें सारी बात समझ में आ गई होगी। यहाँ पे कंपार्टमेंटलाइजेशन हो गया, दो कंपार्टमेंट बन गए, एक मीजोफिल, उसका काम है CO2 को फिक्स करना with the help of the peptidase. दूसरा है बंडल शीथ जो CO2 को लेगा, कंसंट्रेट करेगा और कैल्विन साइकिल को चलाएगा, ठीक है। चलो बेटा इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है carbon dioxide acceptor in the C4 plant. तो तुम्हारा सीधा सीधा आंसर होगा कि ये है फास्फोइनॉल पायरुविक एसिड और फास्फोइनॉल पायरुवेट। ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता और ये हो नहीं सकता, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, which of the following is the C4 plant, ठीक। तो ये इसमें अगर ध्यान से देखोगे, मैंने बोला था this is the only tree, only tree है जो C4 plant है, बाकी सारे जो होते हैं हर्ब्स होते हैं, है ना। तो ये तीनों चारों तीनों मेंबर्स जो है बेटा वो C4 plants हैं। Then C4 plants are adopted to, कहां के लिए बेटा, ये हमेशा हॉट और ड्राई प्लेसेस के लिए एडॉप्टेड हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल, ठीक है, जहां पे ज्यादा ड्राइनेस होती है। In next question, in case of C4 pathway the first step is, तो CO2 किससे कंबाइन करेगा, तो CO2 हमेशा कंबाइन करेगा पेप से। So this is going to be the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, दैट्स ऑल। सो आज बेटा हम लोगों ने दो चीजों के बारे में बहुत डिटेल में बात की। एक था Photorespiration जो तुमने अच्छे से समझा होगा, दूसरा हम लोगों ने बात की C4 cycle जिसको हम हैच और स्लैक पाथवे बोलते हैं।
ठीक है, डिटेल में बात की, एक बारी ब्रीफ कर देता हूं। देखो बेटा रुबिस्को है वो जब तीन कंडीशन है, जब पार्शियल प्रेशर ऑक्सीजन का ज्यादा हो रहा है पहली कंडीशन, दूसरी कंडीशन है बेटा लाइट इंटेंसिटी ज्यादा है, तीसरी कंडीशन है कि टेम्परेचर ज्यादा है। इन तीनों कंडीशन में रुबिस्को ऑक्सीजनेज की तरफ बिहेव करेगा, ऑक्सीजन को लेगा, तो पांच कार्बन का जो आरयूबीपी है कन्वर्ट हो जाएगा एक दो कार्बन का कंपाउंड फास्फो ग्लाइकोलिक एसिड है, फास्फोग्लाइकोलेट बोलोगे, दूसरा फास्फोग्लिसरिक एसिड जो नॉर्मल वाला होगा वो केल्विन साइकिल अपनी चलाएगा। अभी फास्फोग्लाइकोलेट को फिर से रीजनरेट करना है थ्री फास्फोग्लिसरेट को, तो वो जाएगा पहले अपना फास्फेट निकालेगा, ग्लाइकोलिक एसिड में चेंज होगा, फिर ग्लाइको ग्लाइऑक्सिलेट में चेंज होगा, तो क्लोरोप्लास्ट से चला जाएगा पेरोक्सिसोम में, जहां पे वो ग्लाइसिन में कन्वर्ट होगा अल्टीमेटली। ये ग्लाइसिन चला जाएगा माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो सेराइन में कन्वर्ट होगा, सेराइन कन्वर्ट हो जाएगा हाइड्रोक्सी पायरुवेट में, फिर से आ जाएगा पेरोक्सिसोम में जहां पे उसका ऑक्सीडेशन होगा और वो कन्वर्ट हो जाएगा ग्लिसरेट में, और ये ग्लिसरेट फिर से जाएगा क्लोरोप्लास्ट में जहां पे वो एटीपी को यूज करेगा और फिर से थ्री फास्फोग्लिसरेट बनाएगा। इस प्रोसेस में देखो अगर दो बारी तुम चलाओगे प्रोसेस तो एक थ्री पीजीए निकलेगा। अगर नॉर्मली अगर photosynthesis करते दो बारी आरयूबीपी को यूज करते तो चार बनते, तो यहाँ पे तीन ही बन रहा है, मतलब पच्चीस परसेंट का नुकसान है, सेवेंटी फाइव परसेंट ही वर्क कर रहा है। साथ में एटीपी और एनएडीपीएच का भी नुकसान है। अब आते हैं आ, दूसरी प्रोसेस में सी फोर प्लांट में। अब सी फोर में क्या हुआ कि फोटो रेस्पिरेशन से नुकसान बहुत ज्यादा है, फोटो फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी 25% कम हो गई है। अभी नेचर को कुछ चेंजेस करने, तो नेचर कोई भी चेंज करता है तो टाइम और स्पेस में करता है, तो उन्होंने भी किया। पहला हमने देखा स्पेस, जो इस केस में हुआ, दो कंपार्टमेंट बना दिए, एक था मीजोफिल जहां पे CO2 fix हो रहा है और दूसरा है बंडल शीथ जहां पे उसका यूटिलाइजेशन हो रहा है। तो यहाँ पे जो एक्सेप्टर है बेटा वो तीन कार्बन का कंपाउंड, उसका नाम है फास्फोइनॉल पायरुवेट, जो CO2 को लेके कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सैलो एसिटिक एसिड में, जो चार कार्बन का कंपाउंड है, इसलिए इसको C4 cycle बोलेंगे। बाद में ऑक्सैलो एसिटेट कन्वर्ट हो जाएगा मैलिक एसिड में, वो मैलिक एसिड जाएगा ट्रांसपोर्ट हो जाएगा बंडल शीथ में। बंडल शीथ में ये CO2 को निकालेगा, डिकार्बोक्सिलेशन होगा और कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में। अब ये पायरुवेट कन्वर्ट हो जाएगा फिनाइल पायरुवेट में, जिसको एटीपी कन्वर्ट होगा एएमपी में। एक एएमपी को जनरेट करने के लिए दो एटीपी लगेंगे, मतलब अगर ओवरऑल देखोगे तो एक कार्बन डाइऑक्साइड के पीछे दो एटीपी का नुकसान है, है ना। और तुम्हें पता है कि सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड लगते हैं तो एक ग्लूकोज बनता है, तो एक के पीछे अगर दो का नुकसान है तो सिक्स इंटू टू मतलब ट्वेल्व एटीपी ज्यादा लगेंगे। मतलब यहाँ पे कोई भी चीज फ्री नहीं आ रही है, मतलब 18 नॉर्मली लगते हैं, 12 और ऐड कर दो तो 30 यूज होने वाले हैं। एनएडीपीएच जस का तस रहेगा, है ना। और ये जो प्रोसेस है बेटा, इसकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा है, इसके अंदर क्रैंज एनाटॉमी है, ट्रॉपिकल एरिया के लिए एडॉप्टेड है, है ना, और हाई टेम्परेचर पे भी अच्छे से काम करेगा क्योंकि उसके अंदर फोटो रेस्पिरेशन नहीं होता है। That was the today's lecture. तुम्हें क्या करना है बेटा, जितना भी कॉन्सेप्ट मैंने बनाया है, बताया है, उसको याद रखना है। कुछ फैक्ट्स कैलकुलेशन मैंने बताया हुआ है, ठीक है, वो तुम्हें अच्छे से करना है। साइकिल की एक बारी प्रैक्टिस कर लेनी है। तो ये चीजें अगर तुम कर लेते हो अच्छे से तो तुम्हारा काम हो जाएगा। अब होमवर्क क्या करना है, अभी इसके ऊपर जितने प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन है, नीट में या कोई भी जो एग्जाम दे रहे हो, जितने एमसीक्यूज मिलते हैं, जो भी तुम्हारा डीपीपी है, उसके अलावा जो तुम्हारे बुक के एंड में लॉन्ग, छोटे, बड़े, बहुत छोटे क्वेश्चंस हैं बेटा, उसके अलावा बॉक्सेस वाले जो क्वेश्चन है, सबको अच्छे से सॉल्व करना है, ठीक है। So that's all from today. I hope that you enjoy this lecture. अगर कोई चीज समझ में नहीं आ रही है फिर से देखो, बार बार देखो, पीडीएफ देखो स्लाइड्स का, और इन द एंड अगर और कोई डाउट हो रही तो you go to the doubt portal PW app में and ask the question. So thank you very much. See you in the next lecture. Till then have a good time, enjoy yourself, keep yourself happy and healthy. Bye bye.